नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो पे आज हम b.ed entrance exam 2021-23 का पेपर सेकंड का Reasoning का पार्ट कवर करेंगे। दोस्तों जो प्रश्न आपके पेपर में आए बिल्कुल हो बहुत सेम है। देखिए पहला प्रश्न आपका पूछा गया था, राष्ट्र, गांव, जनपद, शहर, राज्य को व्यवस्थित क्रम में बताइए। तो सबसे पहले गांव आएगा, फिर शहर, फिर जनपद, फिर राज्य, फिर राष्ट्र। इस तरीके से आपने कर लिया होगा। इसमें नंबरिंग हो सकता है दिया गया था, बता रहे हैं, तो उस हिसाब से आपको सेट करना था। देखिए दोस्तों यहाँ पर जो प्रश्न हम लेकर आए हुए हैं, रमेश और मुकेश की वर्तमान आयु, एज का क्वेश्चन है, हूबहू सेम सवाल लिया है। आपके पेपर में बिल्कुल यही आया होगा, क्योंकि जिस बच्चे से हमने प्रश्न लिया है वो प्रश्न एडमिट कार्ड के पीछे लिख लाया था, उसकी वजह से आपको हूबहू क्वेश्चन हम करा दे रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए रमेश और मुकेश की वर्तमान आयु दिया था, रमेश और मुकेश की पाँच अनुपात चार दिया था। अब उनकी आयु ग्यारह अनुपात नौ हो जाती है, तीन वर्ष बाद होती है ना, दोनों के तीन वर्ष बाद ट्रिक होती है। इनका डिफरेंस नौ पच्चीस पैंतालीस, ग्यारह चौको चवालीस, एक यूनिट बराबर यहाँ पर तीन है, यानी डिफरेंस दो है, तीन दूनी छः, एक यूनिट की वैल्यू छः है। रमेश का पूछा गया है पाँच यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तीस वर्ष। तो इसका right answer option number A, जिन्होंने ए किया है तीस नंबर उन्हीं का सही होगा। यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर देखिए एक प्रश्न पूछा गया था, भावना ने तीन हज़ार किलोमीटर हवाई यात्रा की जिससे कुल यात्रा का दो बटे पाँच। अभी हमें कुल यात्रा नहीं पता है कि यात्रा हमारी कितनी थी, लेकिन उसमें से तीन हज़ार किलोमीटर हवाई यात्रा से किया है, तो हम ये कह सकते हैं दो बटे पाँच, दो बटे पाँच यूनिट कितना दिया हुआ है, तीन हज़ार के बराबर। तो वन यूनिट निकाल लो तो हमें ये मालूम हो जाएगा कि टोटल हमारी डिस्टेंस कितनी है। तो टोटल डिस्टेंस आपकी पचहत्तर सौ किलोमीटर रही होगी। अब पचहत्तर सौ में से इसका दो बटे पाँच निकालोगे तभी तो तीन हज़ार आएगा। तो कुल मिला के तीन हज़ार तो हवाई यात्रा से किया है। इसके बाद कार से, कार से एक बटे पाँच इसका निकालोगे तो कितना आएगा, पाँच एक कम पाँच, पचम पच्चीस, यानी पंद्रह सौ किलोमीटर और आएगा। यानी तीन हज़ार तो हवाई यात्रा किया है, पंद्रह सौ किलोमीटर किया है आपका, किससे किया है, पंद्रह सौ किलोमीटर कार से, ठीक है ना। इसके बाद शेष, तो देखिए तीन हज़ार पंद्रह सौ यानी साढ़े चार हज़ार तो किलोमीटर ऐसे ही हो गए। तो कितने किलोमीटर बचे होंगे, पचहत्तर सौ में साढ़े चार हज़ार किलोमीटर हटा देंगे तो आपके तीन हज़ार किलोमीटर जो बचे होंगे वो ट्रेन से यात्रा की होगी, यही पूछा गया, तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ पर अगला प्रश्न पूछा गया था, सबसे छोटी पूर्ण वर्ग संख्या बताइए जो पंद्रह अठारह पच्चीस से विभाज्य है। तो सबसे पहले दोस्तों पंद्रह अठारह पच्चीस का हम एलसीएम निकाल लेंगे। ट्रिक होती है तीन पच्चीस पंद्रह, तिछंग अठारह, पाँच त्रिका पंद्रह, पचम पच्चीस, छः पंचे तीस, यानी यहाँ पर आ जाएगा कितना, साढ़े चार सौ। एलसीएम साढ़े चार सौ आया है, लेकिन पूछा गया है, पूछा गया सबसे छोटी पूर्ण वर्ग संख्या बताइए। तो दोस्तों जो भी इसके संख्या होगी ना वो कहीं ना कहीं इसी के, अब यहाँ पर ऐसा मत सोचिएगा कि ये, ये छोटी संख्या जो है आपकी पंद्रह, अठारह, पच्चीस से विभाज्य भी तो होनी चाहिए, यानी वो संख्या 450 तो मिनिमम है, इससे नीचे नहीं होगा, इससे ऊपर हो सकता है। तो 450 का दुगुना कितना होगा? 900। ये पूर्ण वर्ग संख्या भी है, बाकी ये भी पूर्ण वर्ग संख्या है, लेकिन ये नहीं होगा, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पर देखिए, यहाँ पर 15 इसको भी काट लेगा, 18 इसको भी काट लेगा, लेकिन 225 18 कहीं काट पाएगा? नहीं काट पाएगा। 18 इसको काट पाएगा? नहीं काट पाएगा, इसलिए 900 लेंगे। 900 में आपकी तीनों कंडीशन सेटिस्फाइड हो जाएंगी और इसका right answer option number B हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पूछा गया था, एक बैग में छः सौ रुपये के रूप में तीन अनुपात चार अनुपात बारह के अनुपात में सिक्के हैं, ठीक है ना, ये ये सिक्के थे, तो पूछा गया है तो पच्चीस पैसों के सिक्के बताइए। दोस्तों सिक्के रुपए में दिया है तो सबसे पहले देखो तीन अनुपात में है ना, एक रुपए के अगर तीन सिक्के होंगे तो आपका तीन रुपये बन जाएगा। चार सिक्के अगर मान लीजिए पचास पैसे के हिसाब से चार अनुपात में है ना तो दो रुपये हो जाएगा। पच्चीस पैसे के हिसाब से बारह यानी कितना, बारह पंचे साठ, बारह दूनी चौबीस यानी तीन रुपये बनेगा। टोटल दोस्तों कितना बन गया, तीन दो पाँच एक आठ, यानी आठ यूनिट। देख लीजिएगा आठ यूनिट बना आपका छः सौ रुपये। इधर आठ रुपये बनेंगे ना, अनुपात तीन भाग है ना, तीन चार बारह, ऐसे गुणा कर लेंगे तो आठ भाग बराबर इतना आ गया। तो एक यूनिट कितना आएगा, आठ सत्ते छप्पन और यहाँ पर आठ पंचे चालीस, एक यूनिट की पचहत्तर वैल्यू आ गई है। प्रश्न में बोला था कि बताइए पच्चीस पैसे के सिक्के कितने होंगे। देखिए पच्चीस पैसे वाला आपका बारह है ना, तो बारह इसी में मल्टीप्लाई कर दो, बारह पंचे साठ, बारह सत्ते चौरासी, चौरासी छः कितना होता है, नौ सौ। तो यहाँ पर इसका right answer option number B हो जाएगा नौ सौ। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, यहाँ पर पूछा गया था कि विषम बताइए। तो देखिए विषम इसमें से कौन सा होगा, यहाँ पर देखिए सात से कट रहा है, ये आपका पाँच से कट रहा है, ये आपका नौ से कट रहा है, बट ये सात से नहीं कट रहा है, तो ऑप्शन नंबर इसका सी नंबर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पूछा गया था 120 को एबीसी में इस प्रकार बांटा गया है ताकि ए का हिस्सा बी से बीस रुपये अधिक है और सी से बीस रुपये कम है, तो बी का हिस्सा बताइए, ऑप्शन से लगा सकते हैं, इसका आंसर बीस होगा। अब देखिए दोस्तों अगर बी का हिस्सा अगर बीस रुपया है तो बोला ए का हिस्सा बी से बीस रुपये अधिक है, इसका मतलब इससे बीस अधिक होगा तो ए का भाग चालीस रहा होगा और सी से बीस रुपये कम है, इसका मतलब सी का साठ रहा होगा, तभी तो ए इससे बीस कम है, इससे ज़्यादा है। टोटल जोड़ के देखो एक सौ बीस हो रहा है, बिल्कुल हो रहा है, तो इसका right answer option number C हो जाएगा। इस तरीके से आपको लगाना था। नेक्स्ट प्रश्न दोस्तों पूछा गया था सीरीज का, इस तरीके से पैटर्न बना रहा था, एक का स्क्वायर है, दो का स्क्वायर, तीन का, चार का, पाँच का, अगला छः का स्क्वायर आएगा यानी छत्तीस। इसका right answer option number B हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न दोस्तों ये पूछा गया था एक तीन छः ग्यारह अठारह, इसमें आपको बताना था क्या होगा। तो देखिए सबसे पहले आप ये देखिए इन दोनों में डिफरेंस कितने का है, दो का है, इसमें कितने का है, तीन का है, इसमें कितने का है, पाँच का, इसमें कितने का सात। ये अभाज्य संख्या है ना, सात के बाद ग्यारह आती है, ग्यारह इसी में जोड़ देंगे यानी उनतीस आएगा, उनतीस यानी ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये सब दोस्तों आपके सवाल पेपर में हूबहू सेम आए, कोई ऐसा सवाल नहीं है कि मनगढ़ंत बनाया गया है। जिन्होंने पेपर दिया है पूरा सवाल सेम है, कोई चेंजमेंट नहीं है, यही आपके ऑप्शन भी आए थे क्योंकि पेपर लिखा गया है एग्जाम हॉल में, इसलिए हम आपको बता रहे हैं प्रूफ के साथ। यहाँ पर देखिए पाँच बारह लिखा हुआ है, पाँच दूनी दस दो बारह, बारह दूनी चौबीस दो छब्बीस, छब्बीस दूनी बावन दो चौवन, चौवन दूनी कितना होता है, एक सौ आठ दो एक सौ दस, एक सौ दस दूनी दो सौ बीस दो बाईस, दो सौ बाईस इसका राइट आंसर हो जाएगा। दो दो जोड़ना है डबल करके। यहाँ पर देखिए प्रश्न पूछा गया था संख्या और उसके पारस्परिक का योग दो सही एक बटा बीस है, संख्या बताइए। पारस्परिक का मतलब रेसिप्रोकल, तो इसमें दोस्तों ऑप्शन से कर लीजिए पाँच बटा चार है ना, इसका रेसिप्रोकल कितना होता है चार बटे पाँच, उल्टा हो जाएगा। अब इसका देखिए एलसीएम लेंगे तो बीस आएगा, पचम पच्चीस और चार चौको सोलह, यानी ये आपका आ जाएगा इकतालीस बटे बीस, और ये भी तो इकतालीस बटे बीस लिखा है ना, बीस दूनी चालीस इकतालीस, बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखिए पूछा गया था, ये घड़ी का सवाल आ गया था कि घंटे और मिनट के बीच कोण कितना होगा। इसका फार्मूला होता है एंगल निकालने का sixty H minus eleven M by two, ये मॉड में रहता है, ये फार्मूला आप लोगों ने पढ़ा होगा। तो सिक्सटी एच, एच कितना है three minus eleven into forty, forty है अपान टू, सॉल्व कर लीजिए एक सौ अस्सी माइनस कितना आएगा चार सौ चालीस बटे दो, इसको और सॉल्व कर लीजिए, चार सौ चालीस में से पहले इसको घटा लीजिए कितना आएगा, चार सौ चालीस में से एक सौ अस्सी हटा लीजिए पहले, जीरो चौदह में आठ गया छः, तीन में दो सौ साठ आएगा, दो साठ में दो से भाग कर देंगे एक सौ तीस डिग्री आएगा, माइनस में प्लस में हो जाता है। चलिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर एक सौ तीस होगा। यहाँ पर देखिए पूछा गया था सोलह पच्चीस इकतालीस छाछठ एक सौ दो एक सौ इक्यावन, तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर पहले डिफरेंस पता कर लीजिए कितने का है, तो डिफरेंस नौ का है। यहाँ पे डिफरेंस देखिए कितने का है, ग्यारह में पाँच गया छः यानी सोलह आ रहा है, यहाँ पे अंतर सोलह आ रहा है, यहाँ पे अंतर नौ का आ रहा है। यहाँ डिफरेंस पता करिए यहाँ पे कितना आ रहा है, यहाँ पर पच्चीस आएगा। यहाँ पे डिफरेंस देखिए कितने का आ रहा है, तो यहाँ पे आपका आ रहा है बारह में छः गया छः यानी छत्तीस का आ रहा है। तो यहाँ पे डिफरेंस कितने का आ रहा है, यहाँ पे आपका आ रहा है उनचास का। दोस्तों अब इनमें भी डिफरेंस देख लीजिए, सात का आ रहा है, यहाँ पे आपका नौ का आ रहा है, यहाँ पे आपका ग्यारह का आ रहा है, यहाँ पे आपको कितने का आ रहा है तेरह का आ रहा है। तो अगला डिफरेंस पंद्रह का आएगा, इसका मतलब पंद्रह इसी में जोड़ दीजिए तो नौ पाँच चौदह और यहाँ पर चार एक पाँच है चौंसठ आ जाएगा। इसका मतलब जो भी नंबर रहा होगा इसमें चौंसठ जोड़ के आया होगा, तो चार एक पाँच अच्छा पाँच ग्यारह यानी दो सौ पंद्रह आना चाहिए, दो सौ पंद्रह वाला ऑप्शन सही होगा बी नंबर। इस तरीके से दोस्तों सीरीज का सवाल था, ऐसे ही आपको लगाना पड़ेगा। नेक्स्ट प्रश्न पूछा गया था एक से लेकर सौ तक की कितनी संख्या है जिनमें से प्रत्येक न केवल चार से विभाज्य हो बल्कि उसमें चार का अंक भी हो। कंडीशन दे दिया, चार का अंक भी होना चाहिए और वो संख्या चार से कटनी भी चाहिए। तो एक चार कटता है, आठ भी कटता है, लेकिन एक अंक चार कंडीशन दे रखा है, चार होना चाहिए। तो चार के बाद अगला नंबर क्या आएगा, आठ बारह सोलह बीस, अब अगला बीस चौबीस आएगा, चौबीस में चार आता है, फिर इसके बाद आएगा चालीस, चालीस में भी चार आता है, चवालीस में भी चार आता है, एक चार तो आना ही चाहिए, अड़तालीस में भी आता है, चौंसठ में भी आता है चार। इसके अलावा देखिए आपको ऐसे नंबर बताने जो चार से तो कटने चाहिए लेकिन एक अंक चार भी शामिल होना चाहिए।
तो आपका राइट आंसर इसमें हो जाएगा सेवन, ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। इस तरीके से आपको लगाना था। नेक्स्ट प्रश्न पूछा गया था, एक विक्रेता ने एक रुपए में छः नींबू खरीदा, एक रुपए में छः नींबू खरीदा, बीस परसेंट का लाभ, एक सौ बीस बटे सौ, सिंपल सवाल है। तो यहाँ पर बीस छक्का एक सौ बीस, बीस पंचे सौ, यानी एक रुपये में पाँच, ऑप्शन नंबर इसका सी नंबर हो जाएगा। सिंपल सवाल था। आगे बढ़ते हैं, ये देखिए कैलेंडर उसका पूछा गया है, औसत का सवाल है। सोमवार से बुधवार, यानी सोमवार से मंगल बुध, यानी तीन दिन आपके हो जाएंगे। तापमान दिया हुआ है, यानी ये सोम, ये मान लीजिए सोम से लेकर कहाँ तक है, सोम से बुधवार, इसका टेम्परेचर कितना है टोटल निकाल लीजिए, तीन है ना, सोमवार मंगल बुध तीन दिन है, तो तीन सत्ते इक्कीस और तीन त्रिका नौ और नौ दो ग्यारह, एक सौ ग्यारह आ जाएगा, ठीक है ना। चलिए यहाँ पे देखिए मंगल से गुरुवार है, मंगल बुध गुरुवार, यानी मंगल और आपका गुरुवार तक रहेगा, मंगल से गुरुवार तक रहेगा, तीन चौको बारह और तीन त्रिको नौ एक दस, एक सौ दो आएगा ना। इसमें देखिए हटा लीजिए सोम, यहाँ पर सोमवार तो बचेगा आपका ही मंगल और बुध, मंगल बुध तो कट जाएगा, यानी सोम डिफरेंस निकालेंगे ना तो ये आपका आ जाएगा सोमवार माइनस गुरुवार, ये तो बाकी सब कट जाएगा, सेम रहेगा, तो सोमवार माइनस गुरुवार का डिफरेंस आ जाएगा आपका नौ, ठीक है ना। अब प्रश्न में बोला है, प्रश्न में दिया हुआ था अगर गुरुवार का तापमान सोमवार का चार बटे पाँच था, यानी गुरुवार का जो टेम्परेचर है लिखा हुआ था ना सोमवार का, सोमवार का चार बटे पाँच है, यानी गुरुवार की जगह, यानी यहाँ पर हम पूछा किसका गया था, गुरुवार का पूछा गया है, ठीक है ना। तो ऐसा करते हैं, अगर गुरुवार का तापमान सोमवार का चार बटे पाँच था, ठीक है, तो गुरुवार बराबर सोमवार इंटू फोर लिख सकते हैं। तो यहाँ से अगर हम सोमवार का निकालें टेम्परेचर तो आपको कितना आ जाएगा, तो यहाँ पे आपका आ जाएगा सोमवार का पाँच गुरुवार, पाँच यहाँ पर आ जाएगा ना सोमवार, ठीक है, तो पाँच गुरुवार अपान चार आ जाएगा, पाँच गुरुवार अपान चार, पाँच बटे चार गुरुवार, तो यहाँ पर रख लीजिएगा पाँच बटे चार और गुरुवार, तो यहाँ पर एक गुरुवार है तो एलसीएम ले लेंगे, यानी पाँच में एक चार, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा एक यूनिट, पाँच में से चार है ना, यहाँ पे पाँच बटे चार गुरुवार माइनस गुरुवार माइनस गुरुवार, तो यहाँ पर पाँच माइनस चार यानी एक यूनिट नौ चार गुणा हो जाएगा, यानी छत्तीस, छत्तीस दोस्तों आ जाएगा इसका, गुरुवार का छत्तीस डिग्री आएगा, ठीक है ना। ये पाँच चार नौ पाँच यहाँ पर ऐसे लिखेंगे ना गुरुवार, एलसीएम चार आएगा तो यहाँ पर चार का मल्टीप्लाई तो नौ में हो जाएगा ना, चार नहीं छत्तीस, छत्तीस डिग्री इसका आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी था। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों पूछा गया था, दुरंतों की गति राजधानी की गति से अधिक है, शताब्दी गरीब रथ से तेज चलती है लेकिन राजधानी से धीमी है, कौन सबसे धीमी है? तो देखिए दुरंतो, यहाँ पर लिखते हैं दुरंतो जो है, दुरंतो की गति जो है राजधानी गति से अधिक है, इसका मतलब राजधानी से क्या है आगे चलती है। शताब्दी गरीब रथ से तेज चलती है, शताब्दी जो, जो है गरीब रथ से, गरीब रथ से क्या है गरीब रथ से तेज चलती है, लेकिन, लेकिन राजधानी से धीमी, इसका मतलब राजधानी इससे तेज चलती होगी। इसी को इधर ले आओ एस, और यहाँ पे आपका कितना आ जाएगा जी।
सबसे क्या बोला गया, इसमें पूछा क्या गया था, एस आर, यहाँ पर देखिए दुरंतों की जो गति है राजधानी गति से अधिक है, दुरंतों की राजधानी से अधिक है, ठीक है। शताब्दी गरीब रथ से तेज चलती है, शताब्दी जो है गरीब रथ से क्या है, शताब्दी गरीब रथ से तेज चलती है, ठीक है। लेकिन राजधानी धीमी, इसका राजधानी आगे R S G, R S G सही तो है, आर एस जी इधर आ जाएगा। तो बोला क्या गया था प्रश्न में, सबसे कौन सी धीमी है, यानी धीमी जी आया, जी का मतलब कौन सी होगी, गरीब रथ, ठीक है ना। तो गरीब रथ वाली क्या होगी, धीमी हो जाएगी। देख लीजिए सही है ना, शताब्दी गरीब रथ से तेज चलती है लेकिन राजधानी से धीमी है। शताब्दी जो है गरीब रथ से तेज चलती है, राजधानी आर एस जी सही तो है। तो इसका राइट आंसर आपका धीमी वाला पूछा गया है ना, तो गरीब रथ हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए इसका हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पूछा गया था डी एम पी एल, ये बहुत ही सिंपल था। डी के बाद देखिए एफ, एफ के बाद एच, यानी डी ई एफ, ई के छोड़ के F G H I J, J के बाद के एल, एल वाला आना चाहिए, ऑप्शन नंबर यही वाला हो जाएगा, ठीक है ना। एल आई एच इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न पूछा गया था जेलर जेल, तो क्यूरेटर का, तो क्यूरेटर आपका किससे होता है, संग्रहालय से संबंधित होता है, तो ऑप्शन नंबर इसका सही होगा, ऑप्शन नंबर बी इसका सही होगा, ठीक है ना। इस तरीके से आपका पूछा गया था, जेलर जेल में रहता है ना, तो क्यूरेटर यानी संग्रहालय, ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था सभी कुर्सियां दरवाजे हैं, सभी दरवाजे कलम हैं। देखिए सभी कुर्सियां, ये हमारा उसका आ गया था कथन निष्कर्ष का, सभी कुर्सियां क्या हैं, दरवाजे हैं, सभी कुर्सियां दरवाजे हैं और सभी दरवाजे क्या है, कलम है, सभी दरवाजे कलम है। तो सभी कुर्सियां, सभी कुर्सियां कलम है, सभी कुर्सियां कलम है, बिल्कुल सही बात है। और सभी कलम दरवाजे हैं, सभी कलम बाहर से अंदर की तरफ आते हैं, सभी कलम वाला नहीं होगा, गलत हो जाएगा। और सभी कलम कुर्सियां हैं, सभी कलम कुर्सियां ये भी। तो दोस्तों इसमें से जिसने निष्कर्ष अगर पहला वाला लिखा होगा ना वही सही होगा, बाकी दोनों निष्कर्ष गलत हो जाएंगे आपके। नेक्स्ट प्रश्न पूछा गया था डिस्टेंस का कोड है सोलह, नॉट का है छः, तो लेटर्स का चौदह, तो नाइट का क्या होगा। देखिए डिस्टेंस में कितने वर्ड है, आठ वर्ड है, इसी के डबल सोलह लिखा गया है। नॉट में कितने, तीन है, तीन का डबल छः लिखा गया है। लेटर्स में सात है, सात का डबल चौदह, तो नाइट में पाँच है, पाँच का डबल दस। तो इस तरीके दोस्तों इसका राइट आंसर आपका दस हो जाएगा। तो इस तरीके दोस्तों हमें आपके इक्कीस प्रश्न प्राप्त हुए थे जो आपके हूबहू पेपर में सेम आए थे, उनको हमने करा दिया है। उम्मीद है दोस्तों ये समझ में आ गया होगा। जैसा भी हो दोस्तों कमेंट करके जरूर बताइएगा। अब वीडियो को सभी लोग लाइक जरूर कर दीजिएगा दोस्तों, क्योंकि इतना क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं, एक लाइक तो बनता ही है। वीडियो देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद।